तहसील के केलवद थाना अंतर्गत ग्राम नंदोरी में उनतीस वर्षीय युवक राजू मुरलीधर जोगी के पत्थर से कुचलकर हत्या करने वाले आरोपी विक्की बाबाराव धराड़े को न्यायाधीश आर आर भोसले ने उम्र कैद की सजा सुनाई है। प्राप्त जानकारी के अनुसार 2020 में केलवद थाना अंतर्गत आने वाले ग्राम नंदोरी के पूर्व सरपंच हेमराज डोलस के खेत में कुएं के पास मृतक राजू के सर तथा चेहरे पर नुकीले पत्थर से वार कर उसे मौत के घाट उतारने वाले आरोपी विक्की बाबाराव धराड़े को हत्या का दोषी मानते हुए धारा 302 के तहत सश्रम आजीवन कारावास तथा बीस हजार रूपए जुर्माना जुर्माना न चुकाने पर छह माह की सजा तथा धारा 201 के तहत दो वर्ष की सश्रम सजा तथा पाँच हजार रूपए नगद जुर्माना जुर्माना अदा न करने पर दो महीने सश्रम कारावास की सजा सुनाई। न्यायाधीश आर आर भोसले के समक्ष हुई सुनवाई में सरकार की ओर से एपीपी एडवोकेट जिकार ने पैरवी की तो केलवद पुलिस की ओर से जांच अधिकारी सहायक थानेदार पंकज वाघोड़े, पुलिस हवलदार रविंद्र आनंदराव डोरले ने पक्ष रख हत्यारे को सजा दिलवाने में अहम भूमिका निभाई। हत्या के आरोप में हत्यारे को न्यायाधीश आर आर भोसले द्वारा उम्र कैद की सजा सुनाए जाने पर उपविभागीय पुलिस अधिकारी अजय चांदखेड़े, केलवद थाने के थानेदार अमित कुमार अत्राम ने आभार व्यक्त किए। किशोर ढुंडेले, BCN news, सावनेर।